पूर्व सीएम व विरोधी में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि राज्य की उद्धव सरकार लोगों को झूठे सपने दिखाकर पलटने वाली पलटूराम सरकार है। इस सरकार को जनता सबक जरूर सिखाएगी। उन्होंने कहा कि इस सरकार में एक नया धंधा देखने को मिला।
वे पदवीधर चुनाव में भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवार संदीप जोशी के प्रचार रथ आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य के ऊर्जा मंत्री ने 100 यूनिट बिजली फ्री देने की घोषणा की और पलट गए। शिवसेना ने 30 प्रतिशत तक बिजली बिलों में कम करने की घोषणा की और फिर पलट गई और उलट पाँच गुना बिजली बिल भेजा। लोगों ने चिल्लाया तो 2000 करोड़ तक माफ करने की घोषणा की, लेकिन फिर अब पलट गए। उन्होंने कहा कि महाविकास अघाड़ी सरकार के पास युवाओं को रोजगार देने की कोई ठोस योजना तक नहीं है। शिक्षकों को हमारी सरकार आते ही 20-20 प्रतिशत अनुदान दिया, लेकिन जैसे ही हमारी सरकार गई, इस सरकार ने 20 प्रतिशत रोक दिया। पूरे राज्य में विकास कार्य को रोक दिया। इस दौरान चंद्रशेखर बावनकुले, कृष्णा खोपड़े, संजय भेड़े, जयप्रकाश गुप्ता, संजय बंगाले, चेतना टांग, संजय ठाकर, धर्मपाल मिश्रा, मनीषा कोठे, प्रमोद पेंडके, पी आर मालू, संजय अवसट, बंटी कुकड़े, कांता रारोरकर, मनीषा धावड़े, सरिता कावरे, मनीषा अतकरे सहित बड़ी संख्या में पदवीधर मतदाता उपस्थित थे। फडणवीस ने कहा कि मौजूदा सरकार के नेताओं को विदर्भ पर गुस्सा है। मुख्यमंत्री केवल मुंबई के मुख्यमंत्री बनकर रह गए हैं। आपदा में नुकसानग्रस्त किसानों को पैसे नहीं दिए। अब हमें स्नातक चुनाव में सीएम को दिखाना पड़ेगा, तभी वे भागकर नागपुर आकर विदर्भ के लिए काम करेंगे। उन्होंने संदीप जोशी को पूर्व नागपुर से 75 प्रतिशत से ज्यादा वोटिंग करने की अपील की। उन्होंने कहा कि इस सरकार को उसकी असली जगह बताने का समय आ गया है।